नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल CAREER_POINT पे। आज हम लोग देखेंगे दोस्तों BIHAR STET सामाजिक विज्ञान HISTORY का टेस्ट नंबर 9, टेस्ट नंबर 1 से लेकर के 8 तक आपका HISTORY का कराया गया है। आपका बहुत सारा पॉलिटी का टेस्ट कराया गया है, इकोनॉमिक्स का कराया गया है, ज्योग्राफी का कराया गया है। तो आप जाइए प्लेलिस्ट में सभी वीडियो आपको मिल जाएगा। और ये जो आठों टेस्ट है इसके लिंक आपको दे देंगे वीडियो के नीचे, जहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज स्टार्ट करते हैं आज का 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। पहला प्रश्न है आज का, दूरबीन का आविष्कारक कौन था? दूरबीन का आविष्कारक कौन था आपको बताना है। तो ऑप्शन क्या है? ऑप्शन है न्यूटन, गैलीलियो, माइकल एंजेलो या हार्वे। तो क्या हो जाएगा पहला का आंसर दोस्तों? पहला का जो आंसर हो जाएगा आपका गैलीलियो ने किया था दूरबीन का आविष्कार, ठीक है। और ये गैलीलियो कहाँ का था दोस्तों? ये इटली का था, ठीक है ना, ये था आपका इटली का, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। आपका दूसरा नंबर प्रश्न है कि कोलंबस मूलतः कोलंबस मूलतः किस देश का था? कौन सा देश का था कोलंबस जो अमेरिका का खोज किया था? तो ये भी था आपका इटली का ही। और इटली कहाँ पड़ता है दोस्तों? तो ये यूरोप महादेश में है इटली, है ना। और कोलंबस का जन्म कब हुआ था? तो आप याद रखिएगा कोलंबस का जो जन्म हुआ था 1451 ईस्वी में हुआ था कोलंबस का जन्म। और अमेरिका का खोज इसने कब कब किया? तो अमेरिका का खोज इन्होंने किया कब? 1492 ईस्वी में। याद रखिएगा 1492 ईस्वी में इसने अमेरिका का खोज किया। निकला था भारत के खोज पे, पहुंच गया अमेरिका और खोज किया ये अमेरिका का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। थर्ड नंबर प्रश्न है कि वास्को डी गामा किस वर्ष भारत पहुंचा? अब है कि वास्को डी गामा जो भारत का खोज किया था इसने भारत कब पहुंचा, है ना, किस वर्ष भारत ये पहुंचा था? तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को ये भारत पहुंचा। और भारत में कहाँ पहुंचा? तो केरल के, है ना, केरल के कालीकट, ठीक है, याद रखिएगा केरल के कालीकट जो तट है वहाँ पे पहुंचा था ये आपका वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी। और यहाँ के जो राजा था कालीकट का, उसका नाम था आपका जमोरिन। तो ये भी याद रखिएगा जो आपको पूछा जाता है जमोरिन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका 4 नंबर की वास्को डी गामा भारत के किस बंदरगाह पर पहुंचा था? तो अभी आपको बताए कालीकट। और ये कालीकट कहाँ है दोस्तों? तो केरल राज्य में है, ये भी आपका पूछा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है आपका 5 नंबर कि केवल ने, केवल ने फाइव नंबर प्रश्न है, केवल नहीं होगा केवरल होगा, है ना, इसको सुधार कर लीजिएगा, केवरल, है ना, ठीक है। केवरल ने किसका खोज किया था, किसका, कौन से देश का खोज किया था केवरल ने? ऑप्शन है लिस्बन, जर्मनी, भारत या ब्राज़ील। तो केवरल ने किया था दोस्तों आपको ब्राज़ील का खोज। कब किया था? तो ईस्वी आप याद रखें 1500 ईस्वी में किया था आपको ब्राज़ील का खोज। और ये ब्राज़ील कहाँ है? तो आपको दक्षिण अमेरिका में है। कहाँ है दोस्तों? दक्षिण अमेरिका में है ब्राज़ील। और ये दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है, ठीक ना, क्षेत्रफल के हिसाब से, याद रखिएगा। और दक्षिण अमेरिका में ही, सॉरी ब्राज़ील में ही कौन सी नदी बहती है? भारत, दुनिया की सबसे बड़ी नदी, उसका नाम है आपका अमेजन नदी, ठीक है। इसको हृदय का, सॉरी पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है, हृदय अमेजन नदी बेसिन को, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न है आपका सिक्स नंबर। सिक्स नंबर प्रश्न है कि कुबलई, कुबलई खान कहाँ का निवासी था? ये आपको बताना है कि कुबलई खान कहाँ का था। ऑप्शन है चीन, भारत, स्पेन या जापान। तो आंसर हो जाएगा ये चीन का एक निवासी था कुबलई खान। और चीन कहाँ है? तो एशिया महादेश में। और क्षेत्रफल के हिसाब से आपको, सॉरी जनसंख्या के हिसाब से प्रथम है ये, है ना, चाइना। और दूसरा नंबर पे आपका है भारत, ये भी आप नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखते हैं सेवन नंबर कि अमेरिका की राजधानी कहाँ है? अमेरिका की जो राजधानी है यानी USA, United State of America, इसकी राजधानी है आपको वाशिंगटन, वाशिंगटन डीसी, ठीक है। अमेरिका की ये केंद्र शासित प्रदेश है, अमेरिका की ये केंद्र शासित प्रदेश है वाशिंगटन डीसी, ठीक ना। तो ये भी बातें आप नोट कर ले। चलिए अगला पर, और अमेरिका में टोटल राज्य कितना है? तो 50 राज्य है दोस्तों। अमेरिका में 50 राज्य है और मात्र एक केंद्र शासित प्रदेश है, वो है आपका वाशिंगटन डीसी, जो अमेरिका का राजधानी है यानी कैपिटल है। और वर्तमान में अमेरिका का राष्ट्रपति कौन है? तो डोनाल्ड ट्रंप। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 8 नंबर, कॉमन सेंस की रचना किसने की थी? कॉमन सेंस की रचना किसने की थी? ऑप्शन है जेफरसन, थॉमस पेन, वाशिंगटन या लफायते। तो किसने किया था कॉमन सेंस की रचना? आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, यानी थॉमस पेन ने किया था कॉमन सेंस की रचना। आंसर क्या हो गया आपका? बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। और वीडियो पे नए हैं, चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर दे और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर आप सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो इसी प्रकार से मिलता रहे और आपकी तैयारी होते रहे, है ना। ऐसा नहीं ये आपको सिर्फ STET में काम करेगा, ये सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि दूसरे भी एग्जाम अगर आप देते हैं तो उसमें भी आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए 9 नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं कि स्टाम्प एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था। आपको बताना है कि स्टाम्प एक्ट पारित हुआ था, ये हुआ था आपको ए नंबर आंसर हो जाएगा आपका सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में पारित हुआ था स्टाम्प एक्ट। नाइन नंबर प्रश्न हो गया। टेन नंबर प्रश्न देखिए, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों का सेनापति कौन था, है ना। अंग्रेज का सेनापति, देखिए इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है बार बार कि अमेरिकी जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था ये कब से कब तक चला था, तो आपको सत्रह सौ पैंसठ से लेकर के सत्रह सौ तिरासी ईस्वी तक चला था ये, ठीक ना। तो जो अंग्रेज का सेनापति था वो कौन था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दस का ए नंबर, यानी वाशिंगटन इसका सेनापति था। आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपका ग्यारह नंबर की अमेरिकी संविधान कब लागू हुआ। अमेरिका का संविधान कब लागू हुआ दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीवीआई आपका प्रश्न है। ऑप्शन है सत्रह सौ सतासी, सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ इक्यानवे या सत्रह सौ तिरानवे। ग्यारह का आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, यानी सत्रह सौ नवासी में हुआ था अमेरिकी संविधान का लागू, है ना। और ये दुनिया का प्रथम देश है जिसमें लिखित संविधान लागू किया गया था। वो कौन सा देश है, तो वो है आपका अमेरिका। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा संविधान किसका है, तो वो है आपका भारत का। लिखित और लिखित संविधान सबसे बड़ा किसका है, तो वो है आपका भारत। नेक्स्ट प्रश्न है आपका बारह नंबर प्रश्न कि विश्व में प्रथम लिखित संविधान किस देश में लागू हुआ था। तभी अब अभी बताए कि जो प्रथम लिखित संविधान था ना वो था आपका अमेरिका का। ये आंसर क्या हो जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है। चलिए, और अमेरिका किस महादेश में पड़ता है, तो ये नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है ना, उत्तरी अमेरिका महादेश में है अमेरिका एक देश, इसको यूएसए भी कहते हैं, United State of America. Next प्रश्न है आपका तेरह नंबर, तेरह नंबर प्रश्न देखते हैं कि किस संविधान के द्वारा अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम को मान्यता मिली, है ना। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम को किस संविधान, किस संविधान के द्वारा मिला, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका तेरह का आंसर हो जाएगा दोस्तों, है ना, संविधान नहीं होगा, वही तो यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, किस संधि के द्वारा, यहाँ पे क्या होगा, वही थोड़ा लग रहा था कि कुछ यहाँ पे गड़बड़ है, यहाँ हो जाएगा आपका संधि, है ना। किस संधि के द्वारा अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम को मान्यता मिली। ऑप्शन है पेरिस की संधि, बी है फिला विला फैंका की संधि, सी है न्यूली की संधि या डी है सब सेवरे की संधि। आंसर क्या हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी पेरिस की संधि में इसको मान्यता मिली थी। और पेरिस की संधि कब हुआ था, तो याद रखें सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका चौदह नंबर प्रश्न है चौदह प्रश्न है कि अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम से अमेरिका का सेनापति कौन था? अमेरिकी जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था उसमें अमेरिका का सेनापति कौन था? तो ये बताना है आपको। ऑप्शन है, ऑप्शन है ग्रीनविले, जेफरसन, लफायते या वाशिंगटन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी नंबर, यानी वा, वाशिंगटन जो था ये अमेरिका का सेनापति था और यही वाशिंगटन बाद में जाकर के अमेरिका का राष्ट्रपति बना था, ठीक है। और देखिए अमेरिका के जो राष्ट्रपति होते हैं ये मात्र कितने बार बन सकते हैं? जो एक व्यक्ति तो मात्र दो ही बार बन सकता है अमेरिका में, लेकिन भारत में ऐसा रूल नहीं है। भारत में एक व्यक्ति चाहे जितना बार भी राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बन सकता है, लेकिन अमेरिका में मात्र दो ही बार वो राष्ट्रपति बन सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका पंद्रह नंबर के अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आपको पूछा गया है। ऑप्शन है George Washington, Abraham Lincoln, Roosevelt या अल गोर। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पंद्रह का आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी जॉर्ज वाशिंगटन जो थे ये अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे। आंसर हो गया आपका ए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सोलह नंबर प्रश्न है कि सप्तवर्षीय युद्ध किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी एग्जाम में पूछे गए हैं कि सप्तवर्षीय युद्ध किन दो देश के बीच लड़ा गया था, वो कौन-कौन था? तो ऑप्शन है ब्रिटेन अमेरिका, बी है फ्रांस कनाडा, सी है ब्रिटेन अमेरिका, डी है आपको अमेरिका कनाडा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सप्तवर्षीय युद्ध का आपको सी नंबर, यानी ब्रिटेन और फ्रांस। यहाँ अमेरिका नहीं होगा, इसको थोड़ा सा आप लोग चेंज कर लीजिएगा, ब्रिटेन और फ्रांस के बीच हुआ था आपको सप्तवर्षीय युद्ध। इसका डेट पूछा जाता है तो सत्रह सौ छप्पन से लेकर के सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक ये युद्ध लड़ा गया था। सात वर्षों का युद्ध, इसको सप्तवर्षीय युद्ध कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं आपका सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि सप्तवर्षीय युद्ध के कारण अमेरिका के इस देश का प्रभाव समाप्त हो गया। किस देश का प्रभाव समाप्त हो गया? ऑप्शन है इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी या स्पेन। सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा आपका? फ्रांस, यानी बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए अठारह नंबर, सप्तवर्षीय युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? सप्तवर्षीय युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? ऑप्शन है सत्रह सौ बावन, सत्रह सौ चौवन, सत्रह सौ पचपन या सत्रह सौ छियासी। आंसर क्या हो जाएगा अठारह का आपका सत्रह सौ छप्पन ईस्वी हो जाएगा, है ना, सत्रह सौ छप्पन, इसको सुधार लीजिएगा, सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था सप्तवर्षीय युद्ध। आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, सत्रह सौ छप्पन से, है ना, सत्रह सौ तिरसठ तक ये युद्ध चला था, सात वर्ष चला था ये युद्ध। अगला प्रश्न है आपका उन्नीस नंबर कि सप्तवर्षीय युद्ध से किस देश को सबसे अधिक लाभ हुआ? किस देश को सबसे अधिक लाभ हुआ? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? अमेरिका, यानी अमेरिका को इससे सबसे अधिक लाभ हुआ था, है ना। आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका? सी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आपका 20 नंबर प्रश्न है। और दोस्तों वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो इसी प्रकार से मिलता रहे। 20 नंबर प्रश्न है आपका कि फ्रांस एवं आदिवासियों के आक्रमणों का सामना करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने अमेरिका में कितने सैनिक रखने की योजना बनाई थी? ब्रिटिश सरकार कितना सैनिक रखने की योजना बनाया था, कहाँ? तो अमेरिका में। ऑप्शन है ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार। आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए नंबर, यानी ग्यारह हज़ार सैनिक रखने की योजना बनाई थी ब्रिटिश सरकार अमेरिका में। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन प्रश्न है कि अमेरिका में सैनिक रखने के लिए किस वस्तु पर चुंगी लगाई गई थी, है ना। सैनिक रखने के लिए किस वस्तु पर, सैनिक रखने के लिए उसके खर्च के लिए, है ना, उसके खर्च के लिए चुंगी लगाई गई थी। कौन से वो वस्तु था? ऑप्शन है चाय, चीनी, रेशम, नमक। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका? बी नंबर, यानी चीनी पर चुंगी लगाया गया था, यानी कर लगाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी टू, पांच असहनीय कानून कब पारित किया गया? अमेरिका में पांच असहनीय कानून पारित किया गया था, ये कब पारित किया गया था? काफ़ी बार पूछा गया है, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका सी नंबर, यानी सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में ये कानून पारित किया गया था। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कहाँ पारित किया गया था? तो आपको अमेरिका में, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी थ्री नंबर, पांच असहनीय कानून को किसने पारित किया था? ये जो कानून था इसको पारित किसने किया था? ऑप्शन है लॉर्ड नॉर्थ, ग्रेनविले, बड़ा पिट या रॉकिंघम। तो किसने किया था दोस्तों? इसको किया था ए नंबर आंसर हो जाएगा, लॉर्ड नॉर्थ ने इस कानून को पारित किया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी थ्री, बोस्टन की पार्टी घटना कब हुई? बोस्टन की चाय पार्टी भी इसको कहा जाता है, ये घटना कब हुई? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो ऑप्शन है आपका सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी, सत्रह सौ सत्तर ईस्वी, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी या सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी। तो ट्वेंटी फोर का आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, ठीक है, पूरा डेट याद रखिए, सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी फाइव नंबर की फिलाडेल्फिया का प्रथम सम्मेलन कब हुआ था? फिलाडेल्फिया का प्रथम सम्मेलन पूछ रहा है आपको, तो प्रथम सम्मेलन कब हुआ था? ऑप्शन है सत्रह सौ बहत्तर, सत्रह सौ चौहत्तर, सत्रह सौ पचहत्तर या सत्रह सौ छिहत्तर। आंसर हो जाएगा बी नंबर, सत्रह सौ चौहत्तर में हुआ था फिलाडेल्फिया का प्रथम सम्मेलन। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी सिक्स कि अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम कब समाप्त हुआ? समाप्त कब हुआ, है ना? तो ऑप्शन है आपको 1780, इक्यासी, तिरासी या पचासी। तो ये समाप्त हुआ था दोस्तों सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में समाप्त हुआ था। और ये शुरुआत कब हुआ था? तो सत्रह सौ पैंसठ में। सत्रह सौ पैंसठ से लेकर के सत्रह सौ तिरासी तक चला अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम, है ना। मात्र देखिए कितना दिन चला अमेरिका में, और ये अमेरिका आज़ाद हो गया ब्रिटेन से। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 27 नंबर, अमेरिका का स्वतंत्र संग्राम किस देश की क्रांति में सहायक हुआ, है ना। अमेरिका का जो स्वतंत्र संग्राम था वो किस देश की क्रांति में सहायक हुआ? ऑप्शन है, ऑप्शन है आपका रूस, जर्मनी, फ्रांस या इटली। आंसर क्या हो जाएगा आपका? फ्रांस, यानी सी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए उनतीस, अ, अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, अमेरिका का पता किसने लगाया, मतलब अमेरिका का खोज किसने किया था? तो स्टार्टिंग में आपको बताए थे जो अमेरिका का खोज किया था वो किया था आपको कोलंबस। कब किया था? तो चौदह सौ बानवे ईस्वी में किया था, ठीक है, है ना, चौदह सौ बानवे ईस्वी में कोलंबस इसका खोज किया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका उनतीस नंबर प्रश्न, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का नायक कौन था, मतलब हीरो कौन था, मतलब अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाया था? ऑप्शन है जेफरसन, बी है वाशिंगटन, सी है रॉकिंघम या डी है आपको कॉर्नवालिस। आंसर क्या हो जाएगा उनतीस का? डी नंबर, यानी लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था आपको अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में। आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न है और आज का लास्ट प्रश्न है दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर लास्ट में बताइएगा, है ना। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर ले चैनल, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो इसी प्रकार से मिलता रहे दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें और लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और आप लोग कितना कितना सही किए हैं। नेविगेशन एक्ट कब पारित किया गया था? लास्ट प्रश्न है आपका कि नेविगेशन एक्ट पारित किया गया था अमेरिका में, वो कब पारित किया गया था? ऑप्शन है सत्रह सौ पचास, सोलह सौ इक्यावन, सत्रह सौ बावन या सोलह सौ पैंसठ। आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, यानी सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में नेविगेशन एक्ट पारित हुआ था। आंसर हो गया आपका बी। तो ये था दोस्तों आज टेस्ट नंबर आठ नाइन जो आपका ख़त्म हो गया। आपको कैसा लगा आप लोग बताइएगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले। आप सभी के लिए बहुत मेहनत किया जा रहा है दोस्तों। तो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।